नमस्कार आप देख रहे हैं नेशन नाउ भारत सरकार ने कोरोना वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए 80 चोटी का जोर लगा दिया है लेकिन कुछ समाच के दुश्मन नहीं चाहते कि इस बिमारी का कहर्थमे इनी सब हालातों को देखते हुए आसन सोल के जमुरिया थाना के केंदा में पुलिस पहाडी दुआरा चिंचूरिया मोड के पास मास्क ना पहने वालों के खिलाफ कारवाई की गई जिस भी शक्त ने मास्क नहीं पहना था उसे प्रशाफन दुआरा जागरूख किया गया और कुछ लोगों को पुलिस ने शिकायत दर्ज कर उन्हें गिरफतार भी कर लिया अनलोक की प्रकिया शुरू होने के बाद से लोग सावधानी बरतना भूल चुके हैं उन्हें ना अपनी फिक्र है ना ही अपने परिवार की और ना ही समाज की ऐसे लोग समाज के हित के दुश्वन बनते जा रहे हैं जब शुरू में देश लॉकडाउन था तो लोग मान भी रहे थे जब इस्सिती भायावा हो गई जिस दोरान लोगों को और भी सावधान रहने के जरूरत है ऐसे समय में लोग सूफल डिस्टेंसिंग की धज्जिया उनाते हुए दिख रहे हैं जो की बिल्कुल ही सही नहीं है लोग ना ही सैनिटाइजर का इस्तिमाल कर रहे हैं ना ही मास्क का इस्तिमाल कर रहे हैं ऐसे लोग समाज के दुश्मन बन बैठे हैं ज़रूरत है इस कुरोना महामारी के दोरान सभी को जागरुक होने की नाशननाओ के भी आप सभी से अपील है कि घरों में रहें बहुत जरूरी होने पर ही निकले सोसल डिस्टेंस को बनाए रखें समय समय पर हाथ को अच्छी तरह से साबुन से या फिर हैंड वास से साफ करें और सैनिटाइजर का इस्तमाल करना ना भूले चीव है ऊक्ताइज तरह समय आए वाफ है पर देखेंजर का इसटेंख प्रीप एंप्राक्ताइजर को फिर हमक्ताईजर करताओं कि जबाव आप स्थिस्टेंस के लाट गाला कर्षेंगे से साफ की ईंदे खिएश्नक्ताइजर जागरुकता अभ्यान के दोरान पुलिस के अधिकारी वेकानंग चताजी राम चंद्रमाहतो भनान जाग संग मोजित रहका लोगों को जागरुक किया